आप सबको आपकी पूनम की तरफ से जय श्री राधे। आप सब कैसे हैं मुझे ज़रूर बताएँ और मैं एकदम फिट हूँ। आज आपके साथ एक ऐसा वीडियो लेके आई हूँ जिसके बारे में आपको कई चीज़ें जानने की उत्सुकता थी। जैसा कि आपको पता है कि मैंने बच्चों की ग्रोथ के लिए तीन दिन पहले ही एक वीडियो डाला था। आप सबने उस वीडियो को भर भर के प्यार दिया, लेकिन साथ ही साथ पीछे छूट गए आपके सवाल, जिनके आज मैं जवाब लेके आई हूँ। बहुत सारी चीज़ें आज मैं बताने वाली हूँ जिससे कि आपके मन में बिल्कुल भी डाउट ना रहे, क्योंकि ये मेरा फ़र्ज़ बनता है कि आप पूरी तरह से संतुष्ट हो जाएँ, क्योंकि यह वीडियो हमारे बच्चों के लिए स्पेशल है। बच्चे हमारा भविष्य हैं, तो हम अपने भविष्य को ज़ाहिर सी बात है कि बर्बाद नहीं होने देंगे। तो मैं आज आपको बहुत बढ़िया और डिटेल में बताने वाली हूँ। तो देखिए, मैंने आपको बताया था कि बाँस का मुरब्बा खाने से बच्चों की हाइट बढ़ती है, लेकिन आज आपको लंबाई के बारे में तो बताऊँगी। कई लोगों की एक और समस्या होती है कि हाइट तो होती है लेकिन वो दुबले पतले होते हैं। अगर आपका वजन नहीं बढ़ रहा तो आप घर बैठे और बिल्कुल फ्री की चीज़ से अपना वजन बढ़ा सकते हैं। और ये चीज़ आप चैलेंज के तौर पर लीजिए, केवल आप चैलेंज लीजिए पंद्रह दिन का, और उसके बाद आप मुझे प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं खुद अपने घर में इसका कई बार अलग-अलग लोगों में इस्तेमाल कर चुकी हूँ और यकीन मानिए केवल पंद्रह दिन में करीब डेढ़ डेढ़ के जी वेट बढ़ गया है। तो यहाँ पर उस वीडियो को भी आपके साथ शेयर करूंगी, इसी के आगे वह वीडियो आपके साथ देने वाली हूँ। लेकिन पहले देख लेते हैं बांस का मुरब्बा। तो ये जो बांस का मुरब्बा है, मैंने आपको बता ही दिया है कि इसको हम घर में कैसे बना सकते हैं। अब आपके ये सवाल थे कि ये बांस का मुरब्बा हम मार्केट से ले सकते हैं क्या, मार्केट में मिलता है क्या? तो बिल्कुल मिलता है, आप इसको मार्केट से बहुत आसानी से परचेस कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप किसी भी मेडिकल शॉप में पूछिए, और अगर वहाँ पर आपके आसपास नहीं मिल रहा तो आप पंसारी की शॉप में पूछिए। ये मुरब्बा मार्केट में किराना शॉप में भी आसानी से मिल जाता है, तो आप बांस का मुरब्बा आसानी से ले सकते हैं मार्केट से खरीद के। अब आपका एक और सवाल था कि किस एज तक हम अपने बच्चों को यह मुरब्बा खिला सकते हैं। तो जैसा कि आप सबको पता है कि लड़की की हाइट 18 साल तक और लड़का करीब 20 से 21 साल तक बढ़ता है, लेकिन ये सब कहने की बातें हैं। लड़की की हाइट 15 से 16 साल तक परफेक्ट हो जाती है और लड़का भी इसी एज तक करीब बढ़ता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान ये देना है कि अगर आपके बच्चे की ग्रोथ ज़्यादा नहीं हो रही, क्योंकि हमें पता चल जाता है कि हमारे बच्चे किस स्पीड से बढ़ रहे हैं। कई बार जेनेटिक होता है, जैसे मम्मी पापा बहुत बड़े नहीं होते, बहुत लंबे नहीं होते, तो बच्चों की ग्रोथ उतनी ज़्यादा नहीं होती और उन माँ बाप को हमेशा डर लगा रहता है। लेकिन आपने देखा होगा मेरी हाइट भी कुछ खास नहीं है, मेरे हस्बैंड भी बहुत लंबे नहीं हैं, लेकिन मेरे दोनों बच्चे ठीक ठाक हैं। तो सबसे पहले तो आपको एक चीज़ और बता दूं जो बांस के मुरब्बा के अलावा है, क्योंकि आप मेरे अपने हैं इसलिए आपको मैं वो सारी चीज़ें बताना चाहती हूँ, जिससे कि आप भी अपने घर में अपने बच्चों को स्वस्थ रख सकें, हेल्दी रख सकें, उनकी लंबाई भी हो और उनका हेल्थ भी अच्छा रहे।
तो यहाँ पर आपको सबसे पहले बच्चों को दूध देना है। देखिए, मैंने अपने बच्चों को जब तक मेरे बच्चे 10-10 साल तक के नहीं हो गए तो मैंने डेली एक लीटर दूध पिलाया है। यकीन मानिए, अपने बच्चों को जितना हो सके उतना दूध दीजिए। दूध से हाइट बहुत फास्ट बढ़ती है और आपको ये सारी चीज़ें देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अगर आपने अपने बच्चों को दूध की क्वांटिटी अच्छी दे दी। बच्चों का हेल्थ भी अच्छा रहता है और बच्चे हाइट में भी बहुत अच्छे रहते हैं। अब रही बात कि बच्चे दूध पीने के बाद, अच्छी डाइट के बाद भी नहीं लंबे हो रहे हैं, तब आपको देना है बाँस का मुरब्बा। वैसे तो आप बाँस का मुरब्बा 10 साल से ऊपर के हैं तो किसी भी एज में खा सकते हैं, क्योंकि बाँस के मुरब्बा से सबसे पहली चीज़ जो है वो है लंबाई। बहुत फास्ट बढ़ती है, बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। उसके बाद भी शरीर में बहुत सारे बेनिफिट इसके मिलते हैं और आपकी 10 से भी ज़्यादा बीमारियों की दवा छूट सकती है केवल इस मुरब्बा से। तो आपको पता चल गया होगा कि ये मुरब्बा कितना फ़ायदेमंद है। अब जो लोग पूछ रहे थे कि हमारे बच्चे 16 साल के हो गए हैं, 17 साल के, हम उनको दे सकते हैं कि नहीं, तो बिल्कुल दे सकते हैं। आप केवल छः से सात महीने दीजिए, आप खुद रिजल्ट देखिए। और बाँस का मुरब्बा जब आप खाते हैं तो इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, इसके हेल्थ बेनिफिट बहुत ज़्यादा हैं। आप जाके इसको गूगल भी कर सकते हैं, तब आपको पता चलेगा कि मैं आपको क्या चीज़ बता रही हूँ। अब देखिए, ये तो मैंने बता दी लंबाई के लिए। अगर घर में बुजुर्ग हैं या फिर आपके बच्चे हैं, आप खुद हैं, 10 साल से ऊपर के जितने लोग भी हैं, अगर वो बहुत दुबले पतले हैं, वीकनेस रहती है, दिन भर सुस्त पड़े रहते हैं, पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता, अगर बुजुर्ग हैं तो चल फिर नहीं पाते, उनका ब्लड नहीं बढ़ रहा है, हीमोग्लोबिन कम रहता है, तो आज आपको एक बढ़िया सी और ऐसी डाइट बताने वाली हूँ। ये एक तरह का प्रोटीन है, हाँ, लेकिन इसको भी मैंने शेयर किया था, इसमें कुछ ऐसे अजीबो-गरीब कमेंट आए थे तो मैं आपको उसके बारे में भी बताऊंगी। तो ये देखिए, आज मैं आपको जो बताने वाली हूँ ना, इसको भी आप केवल एक महीने तक घर में अपने बच्चों को दे के देखिए और पंद्रह दिन के अंदर ही आपको रिजल्ट दिखने शुरू हो जाएंगे। एक महीने में तो आप मुझे वापस thank you बोलने आएंगे। तो ये कौन सी स्पेशल ड्रिंक है, तो बिना देर करे हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको इस ड्रिंक को बनाने के लिए लेना है सत्तू। तो जैसे कि मैंने आपके साथ इस वीडियो को शेयर किया था, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि सत्तू क्या है, तो आपको मैं बता देती हूँ कि जो चने होते हैं उनको सेका जाता है, उसके बाद उनका छिलका उतार के उनको पिसवाया जाता है, उसको बोलते हैं सत्तू। अगर आपके पास लाल वाले चने हैं तो आप घर में भी सेक के मिक्सी जार में सत्तू बना सकते हैं, पीस सकते हैं। लेकिन ये मेरा मार्केट वाला सत्तू है। वैसे मैं बुंदेलखंड से हूँ तो हमारे यहाँ सतुआही अमावस होती है और हर घर में कम से कम पंद्रह पंद्रह के जी सत्तू बनाए जाते हैं, जो पूरे एक डेढ़ महीने आराम से खाए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, जो मैंने ये ड्रिंक बनाई है सत्तू से ही बनाई है। तो यहाँ पर हमको इस ड्रिंक को बनाने के लिए सबसे पहले सत्तू लेना है और फिर यहाँ पे दो तीन चीज़ें और ऐड करनी है, जिससे कि हमारा परफेक्ट प्रोटीन शेक बनके तैयार हो जाएगा। और इसके भी कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, यकीन मानिए। तो यहाँ पर जो हम रेगुलर में स्पून इस्तेमाल करते हैं वही चम्मच ले लिया है और इसी चम्मच से हम चार चम्मच भर भर के सत्तू डालेंगे मिक्सी जार में। और बस अब हमने ले लिया है डेट्स, तो मैं यहाँ पर दो ग्लास प्रोटीन शेक बना रही हूँ। तो यहाँ पर हमको करीब सात से आठ डेट्स की ज़रूरत है। अगर डेट्स छोटे साइज़ के हैं तो आप यहाँ पर दस ले लें, अगर बड़े साइज़ के हैं तो छः से सात इनफ हैं। और आज आपको मैं ये दो ऐसी चीज़ें बता रही हूँ जो हर घर में प्रॉब्लम चल रही है। देखिए, अगर हमारे दो बच्चे हैं ना तो एक बच्चा तो स्वस्थ है, लेकिन एक कहीं दुबला पतला है, क्योंकि वो टाइम टाइम पे खाना ही नहीं खाते, घर की चीज़ें उन्हें पसंद ही नहीं आती हैं। दूध दो तो दूध नहीं पीते हैं, बहुत नाटक है आजकल के बच्चों के। तो अगर हम इस तरह की चीज़ें उनको देते रहते हैं ना तो उनकी डाइट पूरी होती रहती है। तो ये देखिए मैंने डेट्स डाल दिया, उसके बाद हमको लेना है दूध। तो अगर आप इस प्रोटीन को बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पर कोशिश करें कि गाय का दूध लें। अगर आपके आसपास कहीं काउ मिल्क मिलता है तो आप सामने दूध निकला के लेके आएँ और बच्चों को गाय का दूध देने से बच्चों का माइंड का विकास होता है, बुद्धि तेज होती है। लेकिन कई बार मेरे जैसे जो लोग रहते हैं ना बाहर, उन्हें दूध मिलता ही नहीं है, तब तो हम पैकेट वाला ही तो पैकेट वाला ही इस्तेमाल करते हैं क्योंकि हम लोगों की मजबूरी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने दूध डाल दिया, इसी के साथ मैंने गुड़ डाला है करीब पचास ग्राम। अब एक चीज़ मेरे पास नहीं थी तो वो मुझसे मिस हो गई, वैसे मैं हमेशा इसमें इस्तेमाल करती हूँ, वो है बनाना। तो आपको यहाँ पर दो बनाना भी डाल देना है और बस अच्छे से मिक्सी में पीस लेना है। तो ये हमारा प्रोटीन शेक बन के तैयार हो गया। यकीन मानिए, मार्केट के जो भी आप चीज़ें बच्चों को दे रहे हैं ना, दूध में मिक्स कर करके, सारी फेल हैं। आपने देखा होगा कि मार्केट की चीज़ें आपको बच्चों को खिलाते खिलाते दो साल, तीन साल, चार साल हो गए होंगे, बच्चों में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखाई दे रहा होगा। लेकिन ये मेरी बताई हुई ड्रिंक केवल एक महीने अपने बच्चों को दे के देखें, आप खुद खुश होंगे और मुझे भी thank you बोलेंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आज आपके सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे। आज का वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा तो आप भी अपने बच्चों का स्वास्थ्य लाभ इस वीडियो के ज़रिए लें और अगर ये वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें।
तो आज की वीडियो को यहीं एंड करूँगी। आप सब हमेशा स्वस्थ रहें। राधे राधे।